बेटा आज हम प्रैक्टिस करेंगे कॉमन साइज़ income statement बनाने की। सेम उसी तरह से जैसे कॉमन साइज़ बैलेंस शीट बनाई जाती है, ऐसे ही कॉमन साइज़ income statement भी बनाई जाती है। और ये भी इन्वेस्टर्स को, बैंकर्स को, मैनेजर्स को जो है हेल्प करती है to take a rational decision. और इसके लिए जैसे आपको दिखाई दे रहा है क्वेश्चन आपको दिया होगा, कुछ फिगर्स गिवन होंगी। आपने सबसे पहला काम करना है कि आपने उन फिगर्स को income statement में एज़ पर फॉर्मेट कन्वर्ट कर लेना है, जैसे कि आपको स्क्रीन पर दिखाई दे रहा है। ये मैंने आपके लिए पहले से फॉर्मेट तैयार किया हुआ है, जो आपको गिवन थी इन्हीं आइटम्स को मैंने फॉर्मेट में अरेंज कर लिया है। सबसे पहले रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशंस कि जो हमारी मेन बिजनेस इनकम है, जिससे हमें मेन सोर्स ऑफ रेवेन्यू है, उसकी से कितना हमें अर्न हुआ या रिसीव हुआ। और उसके अंदर हमने ऐड अदर इनकम्स की। अदर इनकम्स मीन्स कि उन्होंने अगर कोई और इन्वेस्टिंग एक्टिविटी कर रखी है बिजनेस ने, मीन्स जैसे उसने कहीं पर पैसा नॉन करंट इन्वेस्टमेंट में किया हुआ है तो वहाँ से उसको या तो डिविडेंड मिला होगा, या उसने अगर एज लोन कहीं पर इन्वेस्ट कर रखा है पैसा तो उसको वहाँ से इंटरेस्ट मिला होगा, या उसने अपना कोई एसेट्स रेंट पर दी हुई हैं किसी को तो उससे उसको रेंट रिसीव हुआ होगा। तो इस तरह से कोई other incomes in the form of interest, dividend, rent और अदर किसी तरह की ग्रांट्स वगैरह मिली हैं कोई, तो वो सब इसके अंदर ऐड कर दी जाएंगी। तो उससे उसकी जो है टोटल रेवेन्यू आ जाएगी। ये फॉर्मेट आप पहले कर चुके हो। उसमें से आपने सारे एक्सपेंसेस को माइनस करना है। अब क्योंकि क्वेश्चन में एक्सपेंसेस को अलग-अलग इन्होंने बाइफरकेट नहीं किया हुआ तो मैंने एज इट इज़ ले लिया उसको। अदरवाइज़ क्वेश्चन में अगर आपको अलग-अलग दे रखे हैं, जैसे आपने तीन चार हेड उसके पढ़े हैं, जैसे कॉस्ट ऑफ मैन्युफैक्चरिंग अगर आपको दे रखे हैं अलग से, आपको एम्प्लॉय बेनिफिट एक्सपेंसेस अलग से दे रखे हैं, तो आपको यहाँ पर उनको अलग-अलग शो करना होगा। इसके बाद आपको प्रॉफिट बिफोर टैक्स निकालना है। प्रॉफिट बिफोर टैक्स कैसे निकलेगा? टोटल रेवेन्यू में से आपने टोटल एक्सपेंस माइनस किए तो प्रॉफिट बिफोर टैक्स आएगा, और उसके बाद उसमें से आपने टैक्स माइनस करके प्रॉफिट आफ्टर टैक्स भी निकालना है। ठीक है, तो आपने इस तरह से ये फॉर्मेट पूरा प्रिपेयर करना है और उसमें जो भी फिगर्स आपके क्वेश्चंस में गिवन हो उस क्वेश्चन को यूज़ करना है। आपने प्रीवियस ईयर का यानी पहला जो साल है उसका, उसकी फिगर्स पहले लेनी शुरू की, तो ये आपका जैसे एटीन लाख गिवन है तो हमने एटीन लाख लिया। इसके बाद इन्होंने बताया कि अदर इनकम जो है वो as percentage of revenue from operation है, तो जैसा क्वेश्चन में आपको दिख रहा है ट्वेंटी फाइव परसेंट है, तो आपने उसको ट्वेंटी फाइव परसेंट लिया।
फोर लाख फिफ्टी थाउज़ेंड आ गया। और इसके बाद जो है एक्सपेंस बताएँ, इसके बाद हमने टोटल इनकम निकाल ली। टोटल इनकम निकाली हमने दोनों को ऐड करके, जैसा आपको दिख रहा है यहाँ पर स्क्रीन पर, C fourteen plus C fifteen. अब आपको ये समझ में ही आ गया होगा कि हम सेल एड्रेस सी फोर्टीन पर अट्ठारह lakh revenue from operation, C fifteen address पर अदर इनकम, उनको ऐड करके मैंने सी सिक्सटीन की वैल्यू निकाली जो रिप्रेजेंट कर रही है टोटल इनकम बाईस लाख पचास हज़ार, twenty two lakh fifty thousand for the year two thousand nineteen. ठीक है, फिर हमने एक्सपेंसेस को माइनस किया। अब एक्सपेंस को जब हम माइनस कर रहे हैं तो एक्सपेंस पहले हमें पता लगाने होंगे कितने हैं। तो एक्सपेंस जैसा कि आपको दिख रहा है क्वेश्चन में था fifty five percent of total revenue, fifty five percent of total revenue. तो बेटा आपने ध्यान रखना है टोटल रेवेन्यू का फिफ्टी फाइव परसेंट का करना है। जैसे कि इसमें आपको फार्मूला दिख रहा है सी सिक्सटीन का फिफ्टी फाइव परसेंट मैंने निकाला तो वो आया amount twelve lakh thirty seven thousand five hundred. बस इसके बाद फिर मैंने नेट प्रॉफिट निकाला, नेट प्रॉफिट आ गया ten lakh twelve thousand five hundred. ठीक है, जो कि मैंने कैसे निकाला, जो टोटल रेवेन्यू थी उसमें से टोटल एक्सपेंसेस मैंने माइनस किए, सी सिक्सटीन में से सी एटीन को माइनस किया। और इसके बाद टैक्स रेट, क्योंकि इसमें अलग अलग ईयर का अलग अलग है, पहले एट नाइनटीन में टैक्स रेट था फोर्टी परसेंट, ट्वेंटी में हो गया थर्टी फाइव परसेंट, तो मैंने यहाँ पर इसको फोर्टी परसेंट निकाला। टैक्स कितना हुआ फोर्टी परसेंट से, वो मैंने निकाला, ये आया फोर लाख फाइव थाउजेंड। और इसके बाद income profit after tax, profit after tax कैसे निकाला हमने, जो प्रॉफिट बिफोर टैक्स था उसमें से टैक्स माइनस किया तो प्रॉफिट आफ्टर टैक्स आ गया six lakh seven thousand five hundred. तो ये मेरी पूरी उस ईयर की इनकम स्टेटमेंट बन गई। और अब मैंने देखो ये यहाँ पर आपने जैसे आपने बैलेंस शीट में तो टोटल लिया था, यहाँ पर हम जो कॉमन साइज स्टेटमेंट बनाएंगे उसमें इन सारी फिगर्स को, क्योंकि हमारा यहाँ पर मेन चीज़ है कि हमारी जो रेवेन्यू हुई है इस टोटल रेवेन्यू में मैंने हर कंपोनेंट का पार्टिसिपेशन देखना है कि कितना परसेंट है, टोटल रेवेन्यू का कितना परसेंट कहाँ पर जा रहा है। तो जो टोटल रेवेन्यू है बेटा वो हमने वो तभी जनरेट हुई है जब हमने अलग अलग जगह पर खर्चे किए हैं। तो अब वो मुझे कंपोनेंट देखने हैं, तो मुझे टोटल रेवेन्यू को बेस लेना है। तो जैसे कि आपको यहाँ पर दिख रहा है column three divided by column three, यानी कि ये यहाँ पर हमने सेल की बजाय कॉलम वैल्यू ले ली है जो है, तो ये मेरा, ये तो नेचुरल बात है हंड्रेड परसेंट ही आएगा, तो ये हंड्रेड परसेंट हो गया। नीचे की फिगर्स को यानी फोर लाख फिफ्टी थाउजेंड को जब मैंने एटीन लाख से डिवाइड किया तो ट्वेंटी फाइव परसेंट आया। और ऐसे जब मैंने total twenty two lakh fifty thousand को एटीन लाख से डिवाइड किया, देखो यहाँ पर फिगर ये बढ़ गई है ना, तो मैं तो ये देखो हंड्रेड से ज़्यादा आएगा, तो मेरा वन ट्वेंटी फाइव परसेंट आया।
ठीक है बेटा, ये परसेंटेज आपको ये दिख रही है ना वन ट्वेंटी फाइव, हम इसकी बात कर रहे हैं, ठीक है। और ऐसे ही करते हुए मैंने, हमने सारी फिगर्स को निकालना है। तो ये मेरी सारी फिगर्स आ गई कि मेरा जो है अलग अलग चीज़ें, हमारी जो टोटल रेवेन्यू अट्ठारह लाख हैं उसमें से टोटल रेवेन्यू हमारी बाईस लाख पचास हज़ार है, वो एक सौ पच्चीस परसेंट है, यानी पच्चीस परसेंट हमारा सेल्स रेवेन्यू के ऊपर है। और टोटल जो सेल्स रेवेन्यू है उसका सिक्सटी नाइन परसेंट हमारा एक्सपेंसेस पर खर्च हुआ, फिफ्टी सिक्स परसेंट हमारा जो है प्रॉफिट मार्जिन रहा, उसमें से twenty three percent amount government के पास टैक्सेस के रूप में चला गया और थर्टी फोर परसेंट अमाउंट हमारे पास एज प्रॉफिट आफ्टर टैक्स रहा इन द ईयर 2019 में। ठीक है, तो मैंने ईयर 2019 की जब फिगर्स को लिया है तो मैंने ईयर 2019 के ही कंपोनेंट जो है बेस ईयर को रेवेन्यू को उठाना है। ये हम बेटा जैसे ये वाले जो कंपोनेंट्स हैं हम इसको टोटल रेवेन्यू से भी निकाल सकते हैं डिवाइड करके, मैं इसको भी हंड्रेड मान सकती हूँ, लेकिन जो हमने करना है अभी आपको एज अ बिगनर आपको टोटल रेवेन्यू को ही बेस मानकर सारे क्वेश्चंस इसमें करना है। ठीक है बेटा, तो जिस ईयर के फिगर ले रहे हो आप उसी ईयर की टोटल रेवेन्यू को बेस मानकर उसको हंड्रेड मानकर अदर जो कंपोनेंट्स हैं उसको उसी की परसेंटेज के रूप में आप शो करेंगे। ऐसे ही सेम आपने फिर जो है नेक्स्ट ईयर का ले लिया, यानी ईयर जिसको हम करंट ईयर बोलें या ईयर ऑफ स्टडी लें, सेम उसी तरह से मैंने चौबीस लाख रुपए रेवेन्यू ली। इस साल पंद्रह परसेंट अदर इनकम है तो पंद्रह परसेंट निकाली, टोटल रेवेन्यू आ गया। और जो हमारे एक्सपेंसेस हैं देखिए वो इन्होंने कहा sixty percent of total revenue, तो आपने sixty percent of total revenue इसको निकाला तो देखो ये आ गया। एफ सिक्सटीन पर जो वैल्यू है यानी कि टोटल रेवेन्यू की वैल्यू हमारी, देखो टोटल रेवेन्यू है ना बेटा सत्ताईस लाख साठ हज़ार की हमारी टोटल रेवेन्यू, उस सत्ताईस लाख साठ हज़ार का सिक्सटी परसेंट निकाला तो ये हमारा आ गया अमाउंट। और उसके बाद उसी तरह से एक्सपेंसेस हैं, एक्सपेंसेस ये कह रहे हैं कि हमारे बढ़ गए हैं, सिक्सटी परसेंट हो गए हैं और sixty percent of total revenue ये निकाल ही ली हमने। फिर हमारा प्रॉफिट आफ्टर टैक्स निकाला जो कि हमारा total revenue profit after tax, देखो बेटा ये दिखाई दे रहा है ना आपको, हम क्या निकाल रहे हैं, profit before tax, sorry before tax निकाला जो कि हमारा आया सत्ताईस लाख साठ हज़ार में से sixteen lakh fifty six thousand को माइनस किया तो हमारा आया ग्यारह लाख चार हज़ार। और टैक्स रेट क्योंकि इस ईयर में घट गया है, थर्टी फाइव परसेंट रह गया, तो आपने थर्टी फाइव परसेंट ही निकालना है। ठीक है, तो थर्टी फाइव परसेंट हमने निकाला three lakh eighty six thousand four hundred and then profit after tax यानी कि ग्यारह लाख चार हज़ार, eleven lakh forty वैसे three lakh eighty six thousand four hundred को जब मैंने माइनस किया तो हमारा seven lakh seventeen thousand six hundred profit after tax आया। और अब हमने इसको जब परसेंटेज में कन्वर्ट करना है तो हर फिगर को आपने उसी रेलेवेंट जो ईयर है उसी की रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन के फिगर के के परसेंटेज के रूप में कन्वर्ट करना है। तो इस तरह से आपने हर फिगर को कन्वर्ट कर दिया तो आपका देखिए ये मैंने पहले से तैयार किया हुआ है। तो देखो ये तो हमारा आ ही गया और ये ये हमें शो कर रहा है कि हमारी जो टोटल ट्वेंटी फोर लाख की जो रेवेन्यू है उस साल की सेल्स रेवेन्यू है, उसमें से सिक्सटी नाइन परसेंट हमारा खर्चा हो गया। और सिक्सटी नाइन परसेंट ये वैसे टोटल रेवेन्यू का बेटा सिक्सटी नाइन परसेंट तो जब हम इसको टोटल करेंगे ना तो ये टोटल भी हमारा वन फिफ्टीन जाना चाहिए। क्योंकि ये हमारा जो है यहाँ पर ये हमने जो परसेंटेज एज टोटल रेवेन्यू ले ली ना तो इसलिए इसका टोटल अब हंड्रेड नहीं जाएगा, अदरवाइज़ इसका टोटल हंड्रेड होता, ठीक है। और इस तरह से हमने इसको इंटरप्रेट किया। अब हमारे पास थर्टी परसेंट जो है सेल्स का थर्टी परसेंट अमाउंट हमारे पास प्रॉफिट आफ्टर टैक्स अवेलेबल है फॉर द शेयर होल्डर्स. ठीक है बच्चे, तो इस तरीके से आपने ये फॉर्मेट बनाकर कॉमन साइज इनकम स्टेटमेंट भी बनानी है। तो इन क्वेश्चंस में मेन जो आपका स्ट्रेस है वो तो एक तो आपको पता होना चाहिए कि इसका फॉर्मेट क्या है। तो फॉर्मेट आपने वैसे भी इनके आपको फॉर्मेट पता होने चाहिए। ये जो है आ, किसी भी क्वेश्चन को सॉल्व करने में एनालिसिस में हर जगह बहुत काम आते हैं। और साथ में आपको पता होना चाहिए कि अगर हम कॉमन साइज इनकम स्टेटमेंट निकाल रहे हैं तो आपने रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन को ही बेस लेकर उसको हंड्रेड अमाउंट देकर बाकी की जितने भी आइटम्स हैं उसको उसी हंड्रेड परसेंट रेवेन्यू के कंटेक्स्ट में शो करना है। ठीक है, तो मैं उम्मीद करती हूँ कि आपको ये कॉमन साइज़ इनकम स्टेटमेंट समझ में आ गई होगी। ठीक है बेटा, तो इसको आप प्रैक्टिस कर लेना क्वेश्चंस की, मैं आपको कुछ क्वेश्चंस और सेंड करूँगी, उनको आप करना। चलिए।